हेलो दोस्तों, मैं आनंद भारत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार exampur पर। ठीक है दोस्तों, you are watching Exampur live, fastest growing educational channel of India. ठीक है, यहाँ पे दोस्तों बात होती है क्वालिटी की, ना कि क्वांटिटी की। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो हमारा वैदिक सभ्यता को रिलेट करता है, यानी कि वैदिक सभ्यता। तो क्लास का टाइम हम लोग खर्च नहीं करेंगे, चलिए स्टार्ट करते हैं वैदिक सभ्यता, यानी कि वैदिक सिविलाइजेशंस क्या है, what is the Vedic civilisations. तो वैदिक सभ्यता की हम लोग बात करें तो पहले बात हम लोग आता है कि वैदिक शब्द जो है किससे बना हुआ है। तो चलिए बताइए, वैदिक शब्द जो बना है वे आपका <coughs> वैदिक शब्द जो बना है दोस्तों वो आपका वेद से बना है, और जिसका अर्थ क्या होता है बताइए। हाँ, आप सब लोग आ चुके हो, आप सब लोग को गुड इवनिंग। ठीक है, चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, हाँ चलिए हम लोग शुरुआत कर चुके हैं। वैदिक शब्द किससे बना है जल्दी से बताइए। और अगर हम लोग बात करें तो वैदिक संस्कृत के निर्माता, ठीक है, वैदिक, फटाफट हम लोग को करना है, आज बहुत पढ़ाई करना है। संस्कृति के निर्माता, तो अगर निर्माता की हम लोग बात करेंगे तो दोस्तों वो कौन थे? आर्य। कौन थे दोस्तों? आर्य। और what is the mean of Arya? कई बार क्वेश्चन में आता है कि आर्य शब्द का अर्थ क्या होता है। तो आर्य शब्द का अर्थ क्या होता है? आर्य शब्द का अर्थ, तो आर्य शब्द का अर्थ क्या होता है दोस्तों? हाँ बिल्कुल, इस संस्कृत की जानकारी वेदों से भी, इसलिए वेद, इसको वैदिक शब्द वेद से बना है, और जिसका अर्थ होता है ज्ञान। क्या होता है दोस्तों? ज्ञान। और हम लोग ने बात की आर्य शब्द का अर्थ, तो आर्य शब्द के अर्थ के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आर्य शब्द का मतलब क्या होता है? तो आर्य शब्द का मतलब होता है श्रेष्ठ। क्या होता है दोस्तों? श्रेष्ठ होता है। ठीक है, और आर्य शब्द का मतलब क्या होता है? श्रेष्ठ होता है, नोबल पर्सन। और अगर हम लोग बात करें एक जो टैग लाइन की बात करें तो 1800, ठीक है, एक टैग लाइन की बात करें दोस्तों तो 1853 में, ठीक है, 1853 में सर्वप्रथम, 1853 में सर्वप्रथम मैक्स मूलर, ठीक है, मैक्स मूलर के द्वारा आर्य शब्द का प्रयोग किया गया था। आर्य शब्द was introduced by first time Max Muller. ठीक है, तो मैक्स मूलर के द्वारा 1853 में सबसे पहले आर्य शब्द का क्या किया गया था? प्रयोग किया गया था। अब हम लोग जो बात करेंगे कुछ अलग-अलग विद्वानों का क्या कहना होता है, जो वैदिक सभ्यता को उन्होंने दो खंडों में बांटा है। यानी कि हम लोग बात करें वैदिक सभ्यता की, तो इसके अनुसार इसको दो खंडों में बांटा गया है। जो दो खंड आपके कौन कौन से होते हैं, एक होता है ऋग्वैदिक काल, एक कौन सा होता है दोस्तों, ऋग वैदिक काल, यानी कि ऋग्वैदिक एरा होता है, और सेकंड आपका है उत्तर वैदिक काल, यानी कि लेटर वैदिक एरा, उत्तर वैदिक काल, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं ऋग्वैदिक काल के, अगर हम लोग बात करते हैं तो 1500 से लेके 1000 ईसा पूर्व तक, ईसा पूर्व तक का, ठीक है। और अगर हम लोग बात करेंगे उत्तर वैदिक काल का तो 1000 से लेके 600, 1000 से लेके कितना दोस्तों, 600, ठीक है दोस्तों। तो आप इतना समझ में आया कि नहीं आया बताइए? बहुत बढ़िया, हाँ सब लोगों ने सही बोला है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस बात को समझेंगे अगेन, और इसके बाद एक आपके सामने इमेज आएगी, वो इमेज आपको ये बताएगी को कुछ जो आपके अलग-अलग जो विद्वान हैं, अलग-अलग जो विद्वान हैं, ठीक है। एक तरफ आपका दोस्तों आएगा, एक तरफ होगा विद्वान होगा, एक तरफ आर्यों का मूल निवास स्थान होगा, ठीक है। हाँ, यानी कि अभी आपके सामने इमेज आएगी, हाँ, तो उस इमेज को यानी कि आप लोग ध्यान समझिएगा। वैदिक सभ्यता, वैदिक शब्द वेद से जिसका अर्थ क्या है, ज्ञान है, और वैदिक संस्कृति के निर्माता जो थे दोस्तों आर्य थे, और यहाँ आर्य शब्द का अर्थ श्रेष्ठ होता है। वैदिक सभ्यता को दो भागों में बांटा गया है, एक ऋग्वैदिक काल और एक उत्तर वैदिक काल, ठीक है दोस्तों। और अब आप लोग जरा ध्यान से देखिए इमेज को। आर्य शब्द का अर्थ हमने आपके बताया, देखिए ध्यान दीजिए, पेपर में कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि विद्वान, तो देखिए प्रोफेसर मैक्स मूलर का ये कहना था कि आर्यों का जो मूल निवासी स्थान था वो मध्य एशिया था, मीन्स टू सेंट्रल एशिया या बैक्टीरिया, ठीक है। जबकि Bal Gangadhar Tilak, very very important, Bal Gangadhar Tilak कब आते हैं तो आपको पता है 18वीं सदी के बाद, यानी कि 19वीं सदी के उत्तरार्ध में। तो ये कहना था, इनका कहना था उत्तरी ध्रुव था। <coughs> जबकि डॉक्टर अविनाश चंद्र दास जी का जो कहना था वो था सप्त सैंधव प्रदेश था। दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती जी का ये कहना था कि जो आर्यों का मूल स्थान था वो आपका तिब्बत था, ठीक है। और जबकि गाइल्ड यानी गार्डन चाइल्ड और नेहरिंग ने ये कहा था तो दक्षिण जो रूस है, सदर्न रशिया है, वो आर्यों का मूल स्थान था। जबकि गंगानाथ झा, एग्जाम में बहुत बार आया है कि गंगानाथ झा का ये कहना था कि आर्यों का जो मूल स्थान था वो ब्रह्मर्षि देश था। जबकि गाइल्स महोदय का ये कहना था कि आर्यों का जो स्थान है वो हंगरी अथवा डेन्यूब नदी का तट था। डेन्यूब आपको बताना है कि डेन्यूब नदी किस रा-, किस देश की राजधानी के किनारे बहती है।
अगेन आई रिपीटेड, जो डेन्यूब नदी है वो किस देश की राजधानी के किनारे है, ठीक है। और पेंका का क्या कहना था कि जर्मनी के मैदानी भाग, जबकि मैक्स मूलर के सिद्धांतों से कई लोग आपके सहमत हैं। मैक्स मूलर का कहना था कि आर्य जो थे मूल रूप से मध्य एशिया यानी कि सेंट्रल एशिया के थे, and it was first time use the Aryan word Max Muller 1853। तो आई होप आप लोग को ये चीज समझ में आ गई है। अगर आपको ये चीज समझ में आ गई है तो हम लोग आगे की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए सर हटा दीजिए इमेज को। बिल्कुल सही है, बुडापेस्ट की राजधानी हंगरी है। आप लोग से जो क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोग उसका जवाब क्यों नहीं देते हैं? हमने आपसे पूछा था कि जो डेन्यूब नदी है वो किस देश की राजधानी के किनारे है, और आप लोग पता नहीं कहां कहां जवाब दे रहे हो। चलिए कोई बात नहीं, जवाब दीजिए, अभी आपको जवाब देना पड़ेगा। चलिए अब हम लोग आते हैं तो देखिए ऋग्वैदिक काल के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि वैदिक सभ्यता जो है, ठीक है, वैदिक सभ्यता के बारे में हमने पढ़ा तो वैदिक सभ्यता को दो भागों में बांटा गया है। किसमें किसमें दोस्तों? तो वैदिक सभ्यता को दो भागों में बांटा गया है, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। और अब हम लोग जो पढ़ने चल रहे हैं ऋग्वैदिक काल को पढ़ने चल रहे हैं। किसको पढ़ने चल रहे हैं? ऋग्वैदिक काल को, ठीक है। अब ऋग्वैदिक काल को अगर हम लोग ध्यान से पढ़ेंगे तो जानिए इसके बारे में क्या होता है, <coughs> ठीक है। ये बिल्कुल जो है इसकी सटीक जानकारी तो नहीं है, ठीक है। इसके लिए कहा जाता है ऋग्वैदिक काल जो थी अभी तक नहीं बता पाए। याद रखिए जो डेन्यूब नदी है वो आपकी वियना, वियना किसकी राजधानी है मैं यहां लिख देता हूं, तो यानी कि ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया की राजधानी है दोस्तों वियना। क्या राजधानी है? वियना। और ये किस नदी के किनारे है? तो डेन्यूब नदी के किनारे। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वियना को कहा गया है सबसे आपका अच्छा शहर या सबसे स्वच्छ शहर। आपको बताना है वो कौन सी रिपोर्ट है, किस रिपोर्ट ने ये बात कही है कि वियना जो है यानी कि दुनिया का सबसे अच्छा शहर है, रहने लायक है। वो रिपोर्ट कौन सी है, देखते हैं कौन बता पाता है, ठीक है। हाँ चलिए बहुत बढ़िया, जिन्होंने बताया ठीक है, हम ये नहीं कह रहे नहीं बताया, बहुत बढ़िया। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं तो <coughs> तो यहां पे हम लोग बात करेंगे जो वैदिक सभ्यता थी दोस्तों, ठीक है, वैदिक सभ्यता जो थी ये आपकी ग्रामीण थी, जबकि सिंधु सभ्यता जो थी ग्रामीण सभ्यता थी, ठीक है। जबकि सिंधु सभ्यता जो थी वो आपकी कौन सी थी? शहरी सी सभ्यता। इसके बारे में आपको जो पता चलता है वो 1400 बीसी, 1400 बीसी बोगज कोई, कौन सा? बोगज कोई, याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। बोगज कोई यानी कि एशिया माइनर, एशिया माइनर के अभिलेख में। यानी कि पहली बार हमें जो ग्रामीण यानी कि ऋग्वैदिक काल के बारे में पता चलता है दोस्तों, वो पता चलता है 1400 ईस्वी यानी 1400 बीसी में बोगज कोई कहां पर एशिया माइनर के अभिलेख में इस बारे में हम लोग को पता चलता है, ध्यान रखिए, ठीक है। यहां पर यह पता चलता है कि यहां पर देवताओं का उल्लेख मिलता है, इंद्र, वरुण, मित्र तथा नासत्य। कौन देवता है आपसे पूछा जा सकता है, तो इंद्र हैं, वरुण हैं, इंद्र है दोस्तों, वरुण है, मित्र है तथा नासत्य है, मित्र और नासत्य। एग्जाम में क्वेश्चन क्या आता है समझिए, पेपर में दोस्तों क्वेश्चन आएगा कि बोगज कोई अभिलेख से, बोगज कोई अभिलेख से किन देवताओं को हमें मिलता है, तो बोगज कोई अभिलेख से इंद्र है, वरुण है, मित्र है और नासत्य, यानी कि इनका उल्लेख मिलता है। एग्जाम में याद रखिएगा एक क्वेश्चन और आता है कि हमें ऋग्वैदिक काल का साक्ष्य पहली बार कहाँ मिलता है, तो ऋग्वैदिक काल का साक्ष्य पहली बार हमको मिलता है बोगज कोई। बोगज कोई कहाँ है, तो एशिया माइनर, ठीक है। और याद रखिए ऋग्वैदिक काल कैसी सभ्यता थी, तो ये आपकी ग्रामीण सभ्यता थी। कैसी सभ्यता थी दोस्तों, ग्रामीण। इसके बाद भी हमको क्या मिलता है, ऋग्वैदिक काल का जो है एक और ग्रंथ से मिलता है, वो आपका है जेंद अवेस्ता। कौन सा ग्रंथ है, जेंद अवेस्ता। आपको ये बताना है कि जेंद अवेस्ता किस धर्म का ग्रंथ है, ये कहाँ का है। जेंद अवेस्ता जो है किस देश का ग्रंथ है, जेंद अवेस्ता किस देश का ग्रंथ है, आपको बताना है, बताइए। कोई भी क्लास हो, कोई भी क्लास हो, ये मेरा कमिटमेंट है। याद रखिए पीसीएस, आईएएस, पीसीएस तक की जितनी मैं इतिहास पढ़ा रहा हूं, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, आप लिख के रख लो। आईएएस पीसीएस का भी क्वेश्चन इसी से आएगा, लिख के रख लीजिए, ठीक है, कोई क्वेश्चन बाहर का नहीं होगा। हाँ, जेंद अवेस्ता किसका ग्रंथ है बताइए जरा, किस मतलब कि किस भाषा का है? पारसी, बिल्कुल सही है, ईरान का है। ये जवाब किसने दिया है, तो चंदन ने जवाब सही दिया है, ठीक है, चंदन, प्रीति, रीता, दीपक, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ईरान का है दोस्तों, कहाँ का है, ईरान का है। तो ईरानी ग्रंथ यानी जेंद अवेस्ता में भी ये चीजें हम लोग को दिखाई देती हैं। अब हम लोग बात करेंगे आर्यों का भौगोलिक विस्तार के बारे में। हाँ बिल्कुल सही है, ईरान का प्रसिद्ध धर्म ग्रंथ है। अच्छा आप ये बताओ कि यहां तक चीजें समझ में आई? अगर यहां तक चीजें समझ में आई हैं तो मैं आगे बढ़ूं, एक बार बता दीजिए आपको चीजें समझ में आई हैं, और कैसे बताना है ये आप लोग को पता है।
दोस्तों अब हम लोग बात करेंगे फिजिकल जो है इसका फिजिकल एक्सपेंशन की बात करेंगे, यानी कि भौगोलिक विस्तार की बात करेंगे, ठीक है। तो याद रखिए कि हमें भौगोलिक विस-, बहुत बढ़िया, ठीक है, भौगोलिक विस्तार की जानकारी हमें कहाँ से मिलती है, तो ये ऋग्वेद से मिलती है। आज हम आप लोग से लाइक करने के लिए बिल्कुल नहीं कहेंगे, लाइक करने के लिए आज से हमने बिल्कुल बंद कर दिया, अपनी क्लास में नाम लेना, लाइक करना बिल्कुल बंद कर दिया है। आपको लगता है एक दूसरे को बोलिए, अगर अच्छा लगेगा तो लाइक करोगे, नहीं लगेगा तो नहीं करोगे, सीधी सी बात है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं भौगोलिक विस्तार। तो आर्य का जो निवास स्थल है, आर्य जो निवास स्थल है वो दोस्तों बताया गया है, किसको बताया गया है, तो आर्य का निवास स्थल के बारे में बताया गया है, तो वो बताया गया है सप्त सैंधव प्रदेश। क्या बताया गया है, सप्त सैंधव प्रदेश। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि आर्यों का जो निवास स्थान है वो सप्त सैंधव प्रदेश बताया गया है। और ये किसके द्वारा बताया था, तो डॉक्टर अविनाश चंद्र दास के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों, तो हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं अविनाश, ठीक है, चंद्र दास, ठीक है, डॉक्टर अविनाश चंद्र दास के द्वारा बताया गया था कि आर्यों का जो निवास स्थल है वो आपका सप्त सैंधव प्रदेश है। अब यहाँ पे सप्त सैंधव प्रदेश का मतलब होता है सात नदियों का क्षेत्र। क्या होता है दोस्तों, सात नदियों का क्षेत्र। चलिए नाम बताइए, <coughs> सात नदियों का क्षेत्र नाम बताइए, वो सात नदी कौन कौन सी है, चलिए फटाफट बताइए वो सात नदी कौन कौन सी है बताएँ। हाँ बिल्कुल सही जवाब आप लोगों ने दिया है। देखिए हाँ, तो सात नदियों की बात करें तो सिंधु हो जाएगी, सरस्वती हो जाएगी, सिंधु, सरस्वती, सतलज, सिंधु, सरस्वती, सजल, सतलज हो गया, विपाशा यानी कि व्यास हो गई, जो प्रचलित, जो आपके प्रचलित नाम है वही लिख रहे हैं, रावी हो गई, झेलम और आपका चेनाब। अब इन नदियों में आपकी सात नदियाँ हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात, है ना। अब इन सात नदियों में आपके इनके कुछ और भी नाम थे, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब जरा आप लोग इसको देख लीजिए, इनके नाम क्या है, यानी कि एक तरफ आपका होगा प्राचीन नाम और एक होगा आधुनिक नाम, ठीक है दोस्तों।
बहुत बढ़िया, सब लोगों ने सही जवाब दिया है, बहुत बढ़िया। देखिए यहाँ पे परुष्णी जो है, परुष्णी जो था पहले का नाम था, आज उसको रावी कहा गया है। शत्रुदी को सतलज कहा जाता है आज की डेट में। अस्कनी को चेनाब या चेनाब कहा गया है। वितस्ता को झेलम कहा गया है। विपाशा को व्यास कहा गया है। गोमती को गोमल और कुंभा को काबुल। सदानीरा को गंडक कहा गया है और कुंभू को कुर्रम कहा गया है और सिंधु नदी को इंडस कहा गया है। ठीक है दोस्तों, हाँ अब आप लोगों ने नोट कर लिया हो तो इसको हटा दिया जाए। सर हटा दीजिए। हाँ अब हम लोग दोस्तों इसको भी आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, इसको भी हटाते हैं। अब कुछ क्वेश्चंस और बनते हैं, वो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ऋग्वेद काल का जो विस्तार था वो आपका आर्यों का विस्तार अफगानिस्तान, पश्चिम पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश कहाँ तक था? तो अफगानिस्तान, पंजाब और पश्चिमी यूपी, ठीक है, पश्चिमी यूपी, यहां तक ये क्या था दोस्तों, ये विस्तार था, ठीक है, ये विस्तार था। अब एक क्वेश्चन एक और आता है कि कुछ आपका एरिया था सतलज से लेके यमुना तक, सतलज से लेकर यमुना तक, <coughs> सतलज से लेकर सतलज से लेकर यमुना तक का जो क्षेत्र कहलाता था वो क्या कहलाता था, जरा बताइए। सतलज से लेकर यमुना तक का क्षेत्र गंगा का क्या कहला, मतलब इस नदियों का क्या कहलाता था, बताइए जरा,
थोड़ी देर और रुक जाओ, इस, इस क्लास को हो जाने दो, फिर उसका करा देंगे। पाँच बजे तक, चार तक नहीं पूरी है, पाँच बजे तक। कितना पाँच बजे से ये पचपन पे बंद हो जाएगी ना, पचास पे।
जल्दी बताइए दोस्तों।
क्या कहलाता था? नहीं तो गलत बता रहे हो, ये कहलाता था ब्रह्मवर्त। क्या कहलाता दोस्तों? ब्रह्मवर्त कहलाता था, ठीक है, ब्रह्मवर्त कहलाता था। क्या कहलाता था? तो यहां हम लिख दे रहे हैं ब्रह्मवर्त। क्या कहलाता था? ब्रह्मवर्त। ध्यान दीजिए यहां पे आपको देखना क्या है, सतलज और यमुना, सतलज यमुना का जो क्षेत्र कहलाता था वो भी ब्रह्मवर्त कहलाता था। और मनुस्मृति, मनुस्मृति में क्या लिखा है कि जो सरस्वती और दशवती इसके बीच का भी जो एरिया था वो भी क्या कहलाता था दोस्तों? तो ब्रह्मवर्त कहलाता था। समझ में आया? फिर से समझिए, सतलज और यमुना का क्षेत्र कहलाता था ब्रह्मवर्त, और मनुस्मृति में क्या लिखा है कि सरस्वती और दशवती के नदियों के बीच का क्षेत्र भी क्या कहलाता था? ब्रह्मवर्त कहलाता था। दोआब, बिल्कुल आप लोग सही कह रहे हो, दोआब उसे कहते हैं जो दो नदियों के बीच का क्षेत्र होता है, उसे क्या कहते हैं? दोआब कहते हैं, ठीक है। हाँ, और याद रखेंगे इसी तरीके से गंगा यमुना, गंगा और यमुना के क्षेत्रों को दोआब कहा गया है, और इसी दोआब को क्या कहा गया है? तो आर्यावर्त कहा गया है। क्या कहा गया दोस्तों? तो आर्यवर्त, <coughs> ठीक है, गंगा यमुना के क्षेत्र को आर्यवर्त कहा गया है। हाँ, अब अच्छा बताइए, इतना बिल्कुल समझ में आ रहा है? इतना अगर समझ में आ गया तो थोड़ा और आगे बढ़ा जाए, ठीक है। अब कुछ हम लोग और आगे बढ़ते हैं, शुरू करना। अब आपके सामने स्लाइडें आएंगी, उनको जरा ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है दोस्तों, स्लाइडें आएंगी, ध्यान से पढ़िएगा। क्या कह रहा है देखिए, हड़प्पा सिंधु सभ्यता की समाप्ति के पश्चात प्राचीन भारत में एक नई सभ्यता और संस्कृति का उदय हुआ, यानी कि decline of Harappa civilization, there was a new civilization come into the existence, it was known as the Vedic civilization. मतलब हड़प्पा सभ्यता की समाप्ति के बाद वैदिक सभ्यता का उदय हुआ, ठीक है। इस काल को वैदिक पीरियड यानी कि it is known as a Vedic era या वैदिक पीरियड। आर्य संस्कृत भाषा में प्रयोग करते थे। इस सभ्यता के जनक आर्य लोग थे और आर्य जो थे उनकी लैंग्वेज क्या थी? संस्कृत भाषा का था। वैदिक काल में शासन की बागडोर राजा के हाथों में होती थी। उस काल में राजा किसी राज्य या क्षेत्र विशेष का न होकर विशेष जन यानी कि प्रधान होता था। सर आगे बढ़ाइए। ठीक, हाँ बिल्कुल, जरा ध्यान से पढ़िएगा।
बहुत बढ़िया। देखिए, आपको मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में वर्जन में बताने की कोशिश कर रहा हूं, उम्मीद कर रहे होंगे आपको चीजें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। लिखा है वैदिक सभ्यता, संस्कृति, साहित्य और इतिहास। सिंधु संस्कृति के पतन के बाद भारत में जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे वैदिक अथवा आर्य सभ्यता के नाम से जाना जाता है। यह अलग कहा गया है, ठीक है। भारत का इतिहास एक प्रकार से आर्य जाति का इतिहास है। भारत का यानी कि Indian history is a type of है आर्यन हिस्ट्री, ठीक है, आर्यन कास्ट, ठीक है। भारत में आर्यों की पहचान नॉर्डिक प्रजाति से की जाती है, वेरी इंपॉर्टेंट। भारत में आर्यों की जो पहचान है नॉर्डिक प्रजाति से की जाती है। आर्यों को लिपि का ज्ञान नहीं था, इसलिए वैदिक साहित्य को श्रुति साहित्य भी कहा जाता है, यानी कि सुना हुआ, ठीक है, याद रखिए, जिसका एक नाम संहिता भी है। सर आगे देखिए दोस्तों, ये थ्योरेटिकली चल रहा है, जब सारा नॉलेज आपको मिलेगा तभी तो मैं ये चाहता हूं कि कहीं से भी कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन आए आपको छूटे नहीं, ठीक है। हाँ, तो कुछ चीजें मैं बोर्ड पे लिखूंगा, सारी चीजें बोर्ड पे लिखना पॉसिबल नहीं है, तो कुछ चीजें आपको स्लाइड के माध्यम से, कुछ बोर्ड पर, दोनों चीजें। देखिए यहां पर आपका है ऋग्वैदिक भौगोलिक काल में विस्तार हमने आपको बताया, ठीक है। तो सात नदियां हमने थी, परंपरा परंपरा अनुसार आर्यों के पांच कबीले थे जिनका समुदाय, सर नीचे वाला लगा दीजिए काट के जरा <coughs> ऊपर हटा के, परंपरा अनुसार आर्यों के पांच कबीले थे। क्या कह रहा है, परंपरा अनुसार आर्यों के पांच कबीले थे जिनका समुदाय पंचजन कहलाता था, लेकिन और भी जन रहे होंगे। ये जन आपस में लड़ते थे और कभी-कभी इसके लिए आर्योत्तर जनों का भी सहारा लेते थे। भारत और त्रिस्तु आर्यों के शासक वंश थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए क्या लाइन आया, भारत और त्रिस्तु, त्रिस है ना, त्रिस्तु, ठीक है, जूम कर रहे हैं, कोई परेशान नहीं है। देखिए परंपरा अनुसार ट्रेडिशनल आर्यों के फाइव कबीले थे, पांच कबीले थे जिनका समुदाय पंचजन कहलाता था, लेकिन और भी जन रहे होंगे। जन आपस में लड़ते थे और कभी-कभी इसके लिए आर्योत्तर जनों का सहारा लेते थे। सर थोड़ा कट रहा है ये, सही हो गया? हाँ ठीक है। भारत और त्रिस्तु आर्यों के शासक वंश थे और पुरोहित वशिष्ठ दोनों वंशों के समर्थक थे। बाद में चलकर इस देश का नाम इसी भरत कुल के आधार पर भारतवर्ष पड़ा। इस कुल कबीले का उल्लेख सबसे पहले ऋग्वेद में मिलता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सबसे पहले कहां मिलता है? तो ऋग्वेद में मिलता है। सर आगे लगा दीजिए। ये मनुस्मृति लगा दिए, लगा दो। अच्छा।
देखो यहाँ पे क्या है, ऋग्वेद यूनेस्को की सांस्कृतिक धरोहर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। भारत की सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद की 30 हस्तलिपियां 30, ये क्या है कि मेमोरी ऑफ वर्ल्ड रजिस्टर में शामिल हुई है 19 जून 2007 को। याद रखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है सर, हटा दीजिए। अब हम आपसे कुछ पूछ रहे हैं, अब आगे बताइएगा, ठीक है। अब हम पूछ रहे हैं, अब आगे चलो। अब हम लोग बात करते हैं वेद। तो दोस्तों वेद की बात करें तो वेद कितने हैं, वेद कितने हैं, वेद आपके कितने हैं दोस्तों? तो वेद आपके 4 हैं। चलिए बताइए नंबर 1 कौन कौन सा है? वेद कितने हैं दोस्तों? 4 वेद हैं, कौन कौन से हैं बताइए फटाफट। हाँ वेद कितने हैं जरा बताइए। पहला देखिए ऋग्वेद है, पहला हो गया ऋग्वेद। बोर्ड पर लिख के पढ़ा रहे हैं तो आप याद रखो, आपको इतना सारा कैसे मिलेगा, थोड़ा बहुत तो चीज। ऋग्वेद, फिर 4 है, वो बताइए कौन कौन।
ऋग्वेद वाला पहला।
बहुत बढ़िया, तो पहला हो गया ऋग्वेद, फिर है आपका सामवेद, फिर आपका दोस्तों बहुत बढ़िया यजुर्वेद, और फिर आपका अथर्ववेद, ठीक है। बोला हाँ, अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब आपके सामने एक आएगा, ऊपर से लगा दीजिएगा सर जी। अब आपके सामने एक लिस्ट आएगी, आप जरा ध्यान से देखिएगा उसको, ठीक है। हाँ, थोड़ा तबीयत डाउन है, थोड़ी सी तबीयत खराब है तो कॉपरेट करिए, ठीक है, नहीं तो बोर्ड पे मैं पूरा लिखता, थोड़ा सा प्रॉब्लम है इसलिए इसको समझिए। एसी चालू कर।
देखिए ऋग्वेद के बारे में दिया है, ठीक है सर, बड़ा नहीं होगा। और ऋग्वेद क्या है, देखिए इसमें विभिन्न देवताओं की स्तुति में गाए <coughs> गए मंत्रों का संग्रह है। रचना सप्तसंध्य प्रदेश में भी किसके द्वारा, महर्षि कृष्ण द्वैपायन या वेद व्यास के द्वारा, ठीक है। इसमें कुल 10 मंडल हैं, 1028 सूक्त हैं और इतने मंत्र हैं। ऋग्वेद के ब्राह्मण में जो है, यानी कि जो ऋग्वेद के जो ब्राह्मण हैं वो ऐतरेय हैं और कोशिकेत हैं। सर थोड़ा जूम कर दीजिए, हाँ कर दीजिए दो टुकड़ों में। देखिए हाँ याद रखिए आयुर्वेद को ऋग्वेद का उपवेद भी कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, किसको कहा जाता है, तो आयुर्वेद को ऋग्वेद का उपवेद भी कहा जाता है। ऋग्वेद की सर्वाधिक पवित्र नदी सरस्वती थी। ऋग्वेद में यमुना का उल्लेख 3 बार, गंगा का उल्लेख 1 बार किया गया, ठीक है। और कहाँ मिलता है, 10वें मंडल में। Very very important, Ganga Yamuna का उल्लेख कौन से मंडल में मिलता है, तो 10वें मंडल में। सर आगे अभी एमसीक्यू आने वाले हैं, परेशान नहीं होइए। और आज से एमसीक्यू का हमने पैटर्न थोड़ा चेंज कर दिया है, ठीक है, याद रखिए। ऋग्वेद के क्या आयुर, ऋग्वेद में पुरुष देवताओं की प्रधानता है, जिसमें इंद्र का वर्णन सबसे अधिक 250 बार किया गया है, जबकि इंद्र को पुरंदर कहा गया है, जिसका अर्थ दुर्ग को तोड़ने वाला होता है। अग्नि देवता का 200 बार उल्लेख किया गया है। सर अगली स्लाइड। अभी हम लोग वेदांग आएँगे, परेशान ना हो, ठीक है दोस्तों। लिखा है सामवेद। देखिए साम का अर्थ होता है गान। सामवेद, सामवेद से ही सर्वप्रथम 7 स्वरों, यानी कि सामवेद से ही सर्वप्रथम 7 स्वरों का जानकारी प्राप्त होती है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि 7 स्वरों की जानकारी सर्वप्रथम कहाँ प्राप्त होती है, तो सामवेद को, ठीक है। इसलिए इसे भारतीय संस्कृत का जनक माना जाता है, संगीत का। गंधर्व वेद सामवेद का ही उपनिषद है, याद रखिए। पुराणों में सामवेद को सहस्त्र शाखाओं का उल्लेख हो, 3 शाखाएं हैं इसकी, 2 भाग हैं, और सामवेद के जो ब्राह्मण हैं वो आपके सामने हैं, ठीक है सर। आगे देखिए आपको जो जानकारी है वो फैक्ट दी जाएगी, ठीक है। हाँ सर लगा दीजिए पहले।
अब आपके सामने जो दोस्तों बात आ रही है वो यजुर्वेद की आएगी, ठीक है। सामवेद को संगीत का जनक भी कहा जाता है, ठीक है। ऋग्वेद सबसे प्राचीन हो चुका है। यजुर्वेद, यजुर का अर्थ होता है यज्ञ, इसमें यज्ञ की विधियों का प्रतिपादन किया गया है, इसमें यज्ञ बलि संबंधी मंत्रों का वर्णन किया गया है। यजुर्वेद गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यजुर्वेद जो है आपका गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है। यजुर्वेद के दो आपके प्रधान रूप हैं, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। शुक्ल यजुर्वेद को वाज जो वाजसनेयी संहिता कहा जाता है, याद रखिए, को अधिकांश विद्वान वास्तविक यजुर्वेद मानते हैं। पेपर में क्वेश्चन आया है कि वास्तविक यजुर्वेद कौन सा है, तो वाजसनेयी संहिता। कौन सा है? वाजसनेयी संहिता, शुक्ल यजुर्वेद, ठीक है। <coughs> और यजुर्वेद का अंतिम अध्याय ईशोपनिषद है, ठीक है। शुक्ल यजुर्वेद को ब्राह्मण ग्रंथ शतपथ और कृष्ण यजुर्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ तैत्तिरीय है। पेपर में क्या क्वेश्चन आता है कि पेपर में आता है जो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ है, शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ किससे संबंधित है, तो शुक्ल यजुर्वेद से। और जो तैत्तिरीय ब्राह्मण ग्रंथ किससे संबंधित है, तो कृष्ण यजुर्वेद से। सर आगे लगा दीजिए, बिल्कुल क्वेश्चन आ
किसमें?
अब आ गया अथर्ववेद। तो देखिए अथर्ववेद को ब्रह्मवेद यानी कि श्रेष्ठ वेद भी कहा जाता है, नोट कर लीजिए, अथर्ववेद को ब्रह्मवेद या श्रेष्ठ वेद भी कहा जाता है। अथर्वा ऋषि के नाम पर इस वेद का नाम अथर्ववेद पड़ा था। अथर्ववेद का ब्राह्मण जो ब्राह्मणार्थ गोपथ है, इसमें याज्ञिक अनुष्ठान का वर्णन नहीं है, यानी कि यज्ञ के अनुष्ठानों का वर्णन नहीं है। <coughs> अथर्ववेद में 20 अध्याय हैं, याद रखिए, जादू टोना टुटका दवा ववा इससे संबंधित है। अथर्ववेद में कुरु के राजा परीक्षित का उल्लेख है। वेरी इंपॉर्टेंट कि किसमें उल्लेख है, तो कुरु के राजा परीक्षित। किसका उल्लेख है? कुरु के राजा परीक्षित, ठीक है, जिन्हें मृत्यु लोक का देवता बताया जाता है। हमने कल आपको यानी सैटरडे को क्लास में, शायद शायद दूसरी क्लास बताया होगा, यानी मृत्यु का देवता किसे बताया गया है, तो परीक्षित को बताया गया है। अथर्ववेद में मगध तथा अंग क्षेत्र में रोग फैलने की बात भी की गई है, यानी कि मगध और अंग का वर्णन किस वेद में मिलता है, तो अथर्ववेद में। फिर आपका है काशी का प्राचीनतम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पूछा जाता है कि काशी का उल्लेख हमें किस वेद में मिलता है, तो अथर्ववेद में मिलता है। <coughs> याद रखिएगा, अथर्ववेद के मंत्रों के उच्चारण करने वाले पुरोहितों को ब्राह्मण कहा जाता है। तो सर ठीक है, इतना हटा दो सर, बहुत बढ़िया। अब हम लोग जो है, बहुत बढ़िया, ठीक, अब आप लोग को जितने लोग को समझ में आया है एक बार ऊपर कर दीजिए हाथ, या जो भी हो आपको अच्छा लगता है तो आप बता दीजिए आपको समझ में आ गया है, ठीक है। हाँ, आपको समझ में आ गया है तो ठीक है, और नहीं तो समझ में आया है तो कोई बात नहीं, ठीक है। हम लोग बात करते हैं वैदिक चार वेदों के बारे में हम लोग जान समझ लिया। वैदिक संहिताओं में तेरह नदियों का उल्लेख कितना कितना किया गया है दोस्तों? तो वैदिक साहित्य में इकतीस नदी का उल्लेख है। कितनी नदियों का उल्लेख है? इकतीस। याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वैदिक साहित्य में इकतीस नदी का उल्लेख है, ठीक है। जबकि हम लोग बात करेंगे, ध्यान देने वाली बात है कि ऋग्वेद में, ऋग्वेद में, ठीक है, वैदिक साहित्य में कितनी है? इकतीस नदी है, जबकि ऋग्वेद में आपकी जो नदियों की उल्लेख किया गया है वो हाँ पच्चीस उल्लेख किया गया। कितना उल्लेख किया गया दोस्तों? पच्चीस उल्लेख किया गया। याद रखिए कितना किया गया है? पच्चीस किया गया है। <coughs> लेकिन यहां पर इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट रिवर जो है वो आपकी सिंधु नदी है। कौन सी है दोस्तों? सिंधु नदी है। इंपॉर्टेंट रिवर है जो सिंधु नदी है, ठीक है। और अगर हम लोग बात करें होली रिवर, होली रिवर, और होली रिवर जो है वो आपकी सरस्वती है। कौन सी नदी है? सरस्वती। और नदियों को क्या-क्या कहा गया वो हमने आपको बताया, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक। और सरस्वती नदी के तीन नाम है। सरस्वती नदी के कितने नाम है? तीन नाम है। कौन कौन से? देवीतमा, नदीतमा और मातेतमा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिए। इंग्लिश में भी वही है जो मतलब थ्री नेम्स ऑफ सरस्वती, यानी कि सरस्वती के तीन नाम है, देवीतमा, देवीतमा, नदीतमा और मातेतमा, ठीक है। यहां तक समझ में आया। अब हम लोग को जो पढ़ना है वो सामाजिक स्थिति के बारे में पढ़ना है। क्या पढ़ना है? सामाजिक स्थिति के बारे में। ऋग्वैदिक काल के अब हमको पढ़ना है सामाजिक स्थिति के बारे में। और इसके पहले अब हम लोग कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं दोस्तों? कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं और उसके बाद पढ़ते हैं सामाजिक स्थिति, यानी कि सोशल पोजीशन क्या थी, ठीक है। चलिए आज विदाउट ऑप्शन हम लोग पढ़ेंगे और हम देखेंगे आज से इतिहास में नो ऑप्शन, ठीक है। ऑप्शन केवल और केवल लाइव टेस्ट में होंगे, ऑप्शन केवल लाइव टेस्ट में होंगे, बाकी क्लास में ऑप्शन नहीं होंगे, ठीक है। ओके, तो आर यू रेडी? चलिए सर पहला क्वेश्चन लगा दीजिए।
और एक खास बात, जो ये कह रहे हैं कि टाइम पास कर रहे हैं, बेकार पढ़ा रहे हैं, तो वो अपने माता-पिता को देखें कि माता-पिता ने उन्हें क्यों पैदा कर दिया, उनको बेकार में पैदा कर दिया। क्यों? क्योंकि वो अपना टाइम यहाँ क्यों खराब कर रहे हैं। कहने का मतलब, अगर यहाँ बेकार पढ़ाया जा रहा है, अगर आपको कंटेंट क्वालिटी नहीं दी जा रही, तो आप यहाँ क्या कर रहे हो? आपका फर्ज बनता है डिसलाइक करो और जलते बनो, ठीक है, या फिर ब्लॉक करवा दें आपको, आप कहो तो ब्लॉक करवा दें, ठीक है। चलिए आगे सर, अगला क्वेश्चन आ चुका है, वैदिक संस्कृत के निर्माता कौन थे? बिल्कुल सही जवाब है आर्य थे। तो पहले का जवाब आपका यानी कि आर्य होगा, ठीक जवाब है सर। अगला क्वेश्चन, जब बेटा कठिन पढ़ाई होती है ना तब ऐसे ही होता है, चीजें बुरी लगती हैं। सर सेकंड क्वेश्चन, यो लिखा है ऋग्वैदिक काल के देवताओं का साक्ष्य में हमें किस अभिलेख से प्राप्त होता है? बताइए। ऋग्वैदिक काल का साक्ष्य हमें किस अभिलेख से प्राप्त होता है दोस्तों? अभी हमने आपको बताया, अगर आप लोग को याद हो, किस अभिलेख से प्राप्त होता है? बढ़िया, हाँ चंदन कुमार, ठीक है, पवन, हाँ ठीक है, बोगज कोई अभिलेख किससे प्राप्त होता है? बोगज कोई किससे होता है? बोगज कोई एशिया माइनर, ठीक है, एशिया माइनर। चलिए सर अगला क्वेश्चन, तबीयत खराब है, यहां पर आपको पता है मेरी तबीयत खराब है फिर भी क्लास ले रहा हूं। क्यों क्लास ले रहा हूं? क्योंकि आपका नुकसान ना हो, इसीलिए तो ले रहा हूं कि आपका नुकसान ना हो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन सर लगाइए। आर्यों का मूल निवास उत्तरी ध्रुव था, यह बात किसके द्वारा कही गई? जो आर्यंस थे कम फ्रॉम नॉर्दर्न, ठीक है, तो ये दोस्तों बात की गई बाल गंगाधर तिलक, बहुत बढ़िया, कल्पना बहुत अच्छा, ठीक है, हाँ याद रखिए रविंदर बिल्कुल सही है, नेहा बिल्कुल सही है। तो ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कही गई थी, बीजी तिलक। हमने अभी कहा कि आप लोग पढ़ते जाइएगा, नोट्स बनाओगे, आप लोग को बहुत फायदा होगा दोस्तों, ठीक है ना। ऑप्शन से आज से पढ़ाई बंद, केवल लाइव टेस्ट में ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर चार, सब लोगों ने सही जवाब दिया। सर आगे अगला क्वेश्चन। और ऋग्वेद से प्राप्त जानकारी के अनुसार ब्रह्मवत का क्षेत्र किन दो नदियों के मध्य फैला हुआ था? हाँ, according to the information received from Rigveda the area of Brahmavarta was spread between two rivers. हाँ तो बिल्कुल दोस्तों आप लोगों ने लग रहा सही ढंग से पढ़ा नहीं है। ये जो था सतलज और यमुना, बिल्कुल सही जवाब है, सब लोगों ने सही दिया, सतलज और यमुना, सतलज और यमुना, ठीक है। चलिए सर अगला क्वेश्चन लगा दीजिए, क्वेश्चन नंबर पांच। वेद में हिमालय पर्वत की एक छोटी मुंज व्रत का उल्लेख है, ठीक है, यानी कि मुंज व्रत है, यहाँ पे मतलब क्या हो गया है, थोड़ा सा गलत हो गया, मुंजवंत है, मुंजवंत, मुंजवंत का यानी कि हिंदी में जो लिखा जाएगा वो इस तरीके से लिखा जाएगा दोस्तों, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया टाइपिंग में, मुंजवत, मुंजवत जो है चोटी का उल्लेख है। तो वेद में जो है किस वेद में उल्लेख है? तो बिल्कुल सही है कल्पना, बिल्कुल सही है, ऋग्वेद में उल्लेख है। कहां दोस्तों उल्लेख है? तो ऋग्वेद में उल्लेख है, ठीक है, ऋग्वेद में। याद रखिए कुछ क्वेश्चंस क्या होंगे, सारे क्वेश्चंस नहीं, कुछ क्वेश्चंस आपके ऐसे भी आएंगे जो आपको खुद बताने होंगे। सर अगला क्वेश्चन, चलिए ये हम लोग साफ कर दे, इतना साफ कर ले रहे हैं, आप लोग नोट कर लीजिएगा, पांच हो गए। क्वेश्चन नंबर छह क्या कह रहा है, किस नदी को देवीतमा, मातेतमा और नदीतमा कहा गया है? ठीक है, बहुत बढ़िया। तो किसको कहा गया दोस्तों? अभी आप लोगों ने, सब लोगों ने जवाब दिया था सरस्वती। किसको कहा गया दोस्तों? सरस्वती, ठीक है। हाँ चलिए आगे आते हैं सर, अगला क्वेश्चन।
बहुत बढ़िया सर, नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। लिखा है आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्या को ऋग्वैदिक काल में किस नाम से पुकारा जाता था? ठीक है, हाँ ये हम लोग के अगले में क्वेश्चंस आ जाएंगे। तो किसके नाम से पुकारा जाता था दोस्तों? नहीं मालूम है ये, ठीक है, हाँ नहीं मालूम है। ये आखिरी क्वेश्चन, हाँ दोस्तों ये आपका आखिरी क्वेश्चन था, ये आपका आखिरी क्वेश्चन था। इसको आप लोग क्या करिएगा, कमेंट बॉक्स में जवाब देना है, इसको कमेंट बॉक्स में जवाब देना है, क्योंकि कल हम लोग जो पढ़ेंगे, कल आपका जो टॉपिक होगा वो होगा सामाजिक स्थिति। जब कल हम लोग सामाजिक स्थिति पढ़ेंगे तो यही आपको क्वेश्चन यहाँ से हम बताएंगे, ठीक है। थोड़ा सा क्या हुआ कि थोड़ा सा मतलब कई सारी चीजें लेनी पड़ी तो क्लास में कमी आ गई, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा। कुछ लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, अमाजू। क्या कहा गया है? अमाजू, ठीक है, <coughs> अमाजू। तो हाँ, तो यहां तक अगर उम्मीद कर रहे होंगे कि आपको क्लास अच्छी लग रही होगी, ठीक है, थोड़ा सा तबीयत भी है आपको, ठीक है, अगर क्लास आपको अच्छी लगी है तो शेयर करना है, लाइक करना है, और जाते जाते आपको एक क्वेश्चन का जवाब दे के जाना है, जाते जाते एक क्वेश्चन का जवाब दे के जाना है। हमने आपसे पूछा था कि ऑस्ट्रिया जो है वियना राजधानी डेन्यूब, ये रिपोर्ट जो वियना इज द, वियना जो है सबसे स्वच्छ शहर है, वियना सबसे स्वच्छ शहर है, ये किसकी रिपोर्ट है? आप कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा ये किसकी रिपोर्ट है, ठीक है दोस्तों। अगर उम्मीद कर रहे होंगे, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए और मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।